जादूई छतरी बारी शुरू हो गे थी चुन्नु बिना छतरी के जैसे तैसे स्कूल पहुचा तो लेट हो गया उसे देखते ही टीचर ने कहा चुन्नु वही रुख जाओ कितनी बार कहा है तुमसे बरसात में भीगते हुए मत आया करो छतरी लेकर आया करो टीचर जी वो टीचर छतरी होगी तो लाएगा ना हर साल कहता है अगले साल छतरी लेकर आऊँगा और लाता नहीं है कंजूस कहीं का चुन्नु तुम छतरी लेकर क्यों नहीं आते टीचर जी मेरे पास छतरी नहीं है तो पापा से कहो हाट से खरीद लाए ये देखो मेरे बापु ने ये छतरी ले कर दी है देखो चुन्नू मैं तुम्हें इस तरह भीगा हुआ क्लास में बैटने नहीं दे सकती पूरी क्लास गंदी हो जाती है तुम घर जाओ कल आना या वही खड़े रहकर सुनो मैं क्या पढ़ा रही हूँ और चुन्नू पूरे दिन उसी दरवाजे के पास तो कभी खिड़की के पास खड़ा टीचर को देखता रहा वो क्या पढ़ा रही थी सुनता रहा दूसरे दिन उसने सोचा बारिश शुरू होने से पहले ही वो स्कूल चला जाएगा मगर जैसे ही वो निकलने लगा अचानक बारिश शुरू हो गई अरे बारिश तो जोरो से शुरू हो गई बैपू मुझे छतरी लेकर दो ना लेकर दूँगा बेटा जल्दी ही लेकर दूँगा हर साल आप यही कहते हो फिर मेरा बेटा पूरे साल बारिश से बच-बच कर जाता है पढ़ता है और फिर दूसरे साल वही समस्या क्या गरू फुलवा पूरे साल तो मैनत करता हूँ पर इतना कमा ही नहीं पाता कि दो वक्की रोटी के सीवा भी कुछ जुटा सको माप करना चुन्न बेटा मैं तेरे लिए एक छोटी सी छत्री भी नहीं ले पा रहा हूँ तो की मत हो यह बापो मैं चला जाओंगा अरे कैसे चला जाएगा बारिश मा मैं पेड के नीचे नीचे से होता हुआ बश्ता बश्ता स्कूल तक पहुच जाओंगा बाई अम्मा बापो अरे लेकिन चुन्न बारिश से बच्टा हुआ भाब कर एक बेड के नीचे पहुचता है कुछ देर बेट करता है मगर बारिश है कि ठमने का नाम ही नहीं ले रही वो कुछ देर उपर की तरब लेखता है आसमान पूरी तरह काला है ओ बादल तो बहुत गिरे हुए है लगता है आज स्कूल में बहुत लेट हो जाओंगा मुझे चलना चाहिए अगर कुछ देर और ऐसी बारिश रही तो मैं कमर तक भीग जाओंगा फिर मेरा स्कूल ड्रेस भीग गया तो टीचर भी वैसे ही क्लास में नहीं आने देगी क्या करूं? क्या करूं? उसे पेड पर चड़े हुए काफी वक्त गुजर गया है उसे भूक लगती है वो अपना पेड पकड़ता है उसे जोरो की भूक लग जाती है सोचता है पता नहीं कब बारिश बंध हो क्यों न तब तक अपने स्कूल का टिफिन खालू? और वो अपने स्कूल बैक से अपना टिफिन निकालता है उसमें रोटी और बुक का किया हुआ प्याज है तभी उसे पानी में नीचे छपचप की आवाज आती है वो देखता है तो एक साधू चलता हुआ उसी पेड के नीचे आकर रुख जाता है चुन्नू उसे देखता है फिर अपने भूख का एहसास करके रोटी प्यास के साथ खाने लगता है साधू उसे खाता हुआ देखता है चुन्नू दूसरा निवाला खाता है तो देखता है साधू उसे खाता हुआ देख रहा है वो तीसरा निवाला खाता है तब भी साधू उसे देख रहा है साधू उसे देख रहा है ये देख चुन्नू कहता है बाबा खाओगे दो निवाले खिला दोगे तो भला हो जाएगा बच्चा आज वर्षा की वज़े से भिक्षा नहीं मिल पाई है दो निवाले क्या बाबा दो रोटी खा सकते हो पर रोटी के साथ सबजी नहीं है सिर्फ मुक्का मारा हुआ प्याज है जब भूग लगी हो तो हर खाना पंच पकवान लगता है बच्चे लीजिए किन्तु तुम इस वर्ख्ष पर क्यों बैठे हो बच्चे स्कूल जा रहा था बाबा बारिश तेज हो रही है पेड के घने पत्तों में बचने के लिए यहां बैठ गया छाता नहीं है तुमारे पास नहीं बाबा बापु से कहा था लेकर दे दो वो थोड़ा लेकर दे देंगे ये लो बच्चा मेरे पास एक छाता है तुम ले लो कमाल है बाबा छाता होते हुए भी आप बारिश में भीगते हुए आए हम साधों को छाते की क्या जरुत हम साधों को छाते का क्या काम ठंडी गर्मी बारिश कुछ भी हो हम तो कुदरत के हर रूप का आनंद लेते हैं वह आतमा त्रप्त हो बच्चा, जाओ, खुश रहो कहता हुआ साधों वहां से चला जाता है उसकी जाने के बाद चुन्नु भी बेर से उतरता है और छट्री खोलता हुआ शकूल पहुच जाता है स्कूल में सभी उसे इतनी बढ़िया छत्री लिए आया देख, चौक जाते हैं अरे चुन्नू, आज छत्री होकर भी तुम लेट हो गए अब तो स्कूल छूटने का टाइम हो गया है कल से लेट नहीं होंगा टीचर जी, अभी अभी छत्री मिली है मुझे जरूर कहीं जचुराया होगा, कप्पू सभी बहर आते हैं तो देखते हैं, बहर बहुत ही तेज हवा चल रही है आंधी सी, और फिर अचानक बारिश शुरू हो जाती है ये देख, सारे बच्चे अपनी अपनी छत्री खोलते हैं दो-तीन बच्चों के पास छत्री नहीं है ये देख, कप्पू एंड फ्रेंज अपनी अपनी छत्री खोलते हुए उनकी और देखकर हसते हैं तभी चुन्नू आता हुआ, अपनी छत्री खोलता है और उन दो-तीन बच्चों से कहता है आज जाओ, तुम तीनों भी आज जाओ अरे हम तीनों इतीसी छत्री में कैसे आ सकते हैं अरे पूरी तरह भीगने से तो अच्छा है, कुछ-कुछ बच जाना आओ, देखो, बच रहे हैं ना हम चारों हाँ यार, तुमारी छत्री तो बहुत बड़ी है इनकी छत्री कहुआ बन गई गपू, आजओ, मेरी छत्री में आजओ, बारिश बहुत तेज है नहीं, मैं आओ, कुमारी छत्री में ए हटो, उसने मुझे बुला ला था और गपू, अपने ही दोस्तों को धक्का देकर चुन्नो की छत्री के नीचे घुश जाता है जैसे ही, वो छत्री में घुशता है छत्री पिर कुछ बड़ी हो जाती है तब ही, बाकी दोस्त भी आकर उसकी चत्री में घुश जाते है तो छत्री और भी बड़ी हो जाती है सभी उसके नीचे सुरक्षित आ जाते है सभी गाउं की ओर चल देते है अब रास्ते में एक-एक करके कई लोग मिलते है वे भी जुन्नू की छत्री में गुश जाते है धीरे-धीरे छत्री इतनी बड़ी हो जाती है कि ऐसा लगता है जैसे जुन्नु जुन्नु नहीं कृष्ण भगवान है जो गोवर्धन परवत उठाए उनके साथ चले जा रही है जमितर साहब आप यहां हमें बुला लिया होता कुछ काम हमने सुना है तुम्हारे वेटे के पास इतनी बड़ी छत्री है कि पूरा गाउं उसके नीचे पारिश से बचता हुआ आ गया नहीं तो ये दिखिए ये तो बहुत चोटी सी चत्री है एक बच्चे को बचाने के बराबर ऐसा कैसे हो सकता है हमने खुद अपनी आखों से देखा था देखा है ना चोटी ही चत्री पर मैंने तो देखा था जमीदार साहब हमें भी वीगने से बचा दो अरे ये चत्री तो बड़ी होती जा रही है देखा मैंने कहा था ना चुन्नू बेटा तुम्हें ये चत्री कहां से मिली ये मुझे आज एक सादू बाबा ने दी थी ओ, तभी ये जादूई चत्री है इससे तो हम पूरे साल के लिए पानी स्टोर कर सकते हैं कैसे जमीदार साहब? इसके नीचे जितने भी इंसान आते हैं ये उतनी ही बड़ी होती चली जाती है हम अपने गाउं और तालाब के बीच चुन्नू को ये छत्री लेकर खड़ा कर देंगे फिर उसके नीचे चुन्नू के एक तरफ तालाब तक दूसरी तरफ नहर तक गाउं वाले खड़े कर देंगे उन्हें पानी से बचने के लिए छत्री तालाब से नहर तक बड़ी हो जाएगी फिर जो भी बारिश का पानी गिरेगा तालाब और नदी में गिरेगा पूरे साल भर की पानी की समस्या हल हो जाएगी और जमीनदार के कहने पर चुन्नू ने वैसा ही किया और सच मुच बारिश का पानी छत्री पर से होता हुआ एक तरफ ताला और दूसरी तरफ नहर में गिरता रहा फिर तो ये सिलसिला रोज चलने लगा जब भी बारिश होती नहर और ताला भी नहीं भर जाते बलकि उन खेतों को भी ज्यादा बारिश से बचा लिया जाता जिनका अधिक बारिश की वज़े से नुकसान हो सकता था फिर तो पूरे गाउं में चुन्नु की वहवाई हो जाती है बेटा, इतने सालों से तुम एक छत्री के लिए तरस रहे थे अब देखो, तुम्हें ऐसी छत्री मिली है कि तुम हमारी ही नहीं पूरे गाउं की रक्षा कर रहे हो हमें स्कूल में पढ़ाया गया था बापू सबर का फल हमेशा मीठा होता है कि अब दुम्हें पूरे गाउं की रहे हो